नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand समेत पाँच राज्यों में आदिवासियों का आज रेल रोड चक्का जाम। आदिवासी सेंगेल अभियान की मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा गुरुवार को Ranchi पहुँची। इस अवसर पर यात्रा का नेतृत्व कर रहे सेंगेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने मोराबादी स्थित बापू वाटिका के समक्ष कहा है कि इस यात्रा का उद्देश्य आदिवासी बचाओ, जन जागरण और जन एकता है। उन्होंने कहा है कि 2023 में हर हाल में आदिवासियों के प्रकृति पूजा धर्म सरना धर्म कोड को लागू कराने के लिए सेंगेल 11 फरवरी को एक दिन के लिए Jharkhand समेत पाँच राज्यों में सुबह से शाम तक रेल रोड चक्का जाम करेगा। वहीं 11 अप्रैल से अनिश्चितकालीन रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि मरांग बुरु हमारे लिए राम मंदिर से कम नहीं है। राम मंदिर आंदोलन की तरह मरांग बुरु आंदोलन भी आक्रामक हो सकता है। मरांग बुरु पर पहला अधिकार हम आदिवासियों का है। उन्होंने बताया है कि आदिवासी छात्र संघ ने भी चक्का जाम का समर्थन किया है। ज्ञात हो कि गिरिडीह स्थित पारसनाथ पहाड़ मरांग बुरु को बचाने के लिए भारत यात्रा की शुरुआत बीते माह जमशेदपुर से हुई थी। इसका नेतृत्व आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व सांसद सालखन मुर्मू कर रहे हैं। Jharkhand में अगले पाँच दिनों के दौरान मौसम में असामान्य उतार चढ़ाव का क्रम बना रहेगा। राज्य के विभिन्न हिस्सों में दिन का अधिकतम तापमान सामान्य से पाँच से छः डिग्री अधिक बना रहेगा। राज्य में राजधानी समेत विभिन्न हिस्सों में शुक्रवार को अधिकतम तापमान में वृद्धि हुई। वहीं Ranchi का अधिकतम तापमान तीस पॉइंट चार और न्यूनतम ग्यारह पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि जमशेदपुर में अधिकतम तैंतीस पॉइंट जीरो और मेदिनीनगर का बत्तीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बता दें, इन तीनों जिलों का अधिकतम तापमान सामान्य से पाँच डिग्री अधिक है। Jharkhand में सोलह हजार शिक्षक नहीं बना रहे बायोमेट्रिक उपस्थिति। राज्य के लगभग सोलह हजार शिक्षक अभी भी बायोमेट्रिक उपस्थिति नहीं बना रहे हैं। शुक्रवार को हुई समीक्षा बैठक में यह बात सामने आने के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने इन सभी शिक्षकों के वेतन पर रोक लगाने का आदेश दिया है। बता दें, बायोमेट्रिक उपस्थिति नहीं बनाने पर संबंधित शिक्षक का वेतन भुगतान नहीं होगा, साथ ही उनकी वेतन वृद्धि पर भी रोक लगाई जाएगी। शिक्षा सचिव ने जिला शिक्षा अधीक्षकों को उन पारा शिक्षकों को नोटिस जारी कर सेवा मुक्त करने का आदेश दिया जिनका प्रमाण पत्र फर्जी पाया गया। लगभग 250 पारा शिक्षकों का प्रमाण पत्र फर्जी पाया गया, जबकि 200 पारा शिक्षक फर्जी प्रमाण पत्र पर कानूनी कार्रवाई की डर से पहले ही नौकरी छोड़ चुके हैं। स्वास्थ्य सहियाओं को अस्थायी मानदेय के लिए दशरथ गागराई ने सीएम को सौंपा ज्ञापन। स्वास्थ्य विभाग के सहियाओं की मांगों को लेकर खरसावां से झामुमो विधायक दशरथ गागराई Ranchi में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मिले। इस दौरान श्री गागराई ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को ज्ञापन सौंपकर सहियाओं को मासिक प्रोत्साहन राशि की जगह स्थानीय मानदेय देने की मांग की।
विधायक दशरथ गागराई ने बताया है कि उन्होंने cm Hemant सोरेन को सहियाओं की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा। इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गंभीरतापूर्वक विचार करने का आश्वासन दिया है। आपको बता दें कि पिछले दिनों सरायकेला खरसावां जिले के स्वास्थ्य सहियाओं ने विधायक दशरथ गगराई को ज्ञापन सौंपकर अपनी मांगों से अवगत कराया था। झामुमो विधायक दशरथ गगराई द्वारा सीएम सोरेन को सौंपे गए ज्ञापन में कहा गया है कि राज्य में कार्यरत बयालीस हजार सहियाओं द्वारा अपने संगठन Jharkhand प्रदेश सहिया संघ के माध्यम से मासिक प्रोत्साहन राशि की जगह स्थानीय मानदेय देने की मांग की जा रही है। रामगढ़ उपचुनाव में आज से करेंगे चुनाव प्रचार, मैदान में 18 प्रत्याशी। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर शुक्रवार को नाम वापस लेने की अंतिम तिथि थी। तेईस लोगों ने नामांकन पत्र खरीदा था, इसमें से 20 लोगों ने नामांकन दाखिल किया था। इनमें नामांकन दाखिल करने वाले दो लोगों के नामांकन को रद्द कर दिया गया था। अब कुल 18 उम्मीदवार चुनाव मैदान में रह गए हैं। नाम वापसी का समय बीत जाने पर सभी 18 उम्मीदवारों को शुक्रवार को चुनाव चिन्ह का आवंटन कर दिया गया। बता दें, शनिवार से चुनाव प्रचार शुरू हो जाएगा। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर शुक्रवार को नाम वापसी की अंतिम तिथि थी। Jharkhand के साहेबगंज में फाइलेरिया रोधी दवा खाने से 40 बच्चों की तबीयत बिगड़ी। Jharkhand के साहेबगंज जिले के उधवा प्रखंड के बाबू टोला प्राथमिक विद्यालय हरे राम टोला में फाइलेरिया रोधी दवा खाने से लगभग 40 बच्चे बीमार पड़ गए हैं। बच्चों को अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, बत्तीस बच्चों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। अभिभावक दाऊद शेख ने बताया है कि आज स्कूल में बच्चों को जबरन तीन तीन गोलियां खिलाया गया। दवा खाने के बाद से ही कुछ बच्चे पेट में दर्द तो कुछ बच्चे उल्टी के शिकार होने लगे। कोई कोई बच्चा सिर दर्द करते हुए कुछ देर के लिए बेहोश भी हो गया। इसके बाद बच्चों को अस्पताल लाया गया। इस संदर्भ में डॉक्टर उदय ने बताया है कि सभी बच्चे खतरे से बाहर हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। Jharkhand से सिर्फ आठ लड़कियों का सिंगल गर्ल चाइल्ड फेलोशिप में चयन। Savitribai Jyotirao Phule single girl child fellowship 2022-23 के लिए Jharkhand से आठ लड़कियों का चयन किया गया है। यूजीसी द्वारा जारी सूची के मुताबिक इनमें आर्यराज, अंकुशा सत्यपथी, अर्पणा गांगुली, कुमारी प्रियंका, नेहा चक्रवर्ती, प्राजल शाह, सिप्रा हर्षव उसाही, आईना शामिल हैं। देश भर से कुल ग्यारह सौ उनतीस लड़कियों का चयन किया गया है। इस योजना के तहत जो लड़कियां घर में एकल हैं उनकी शिक्षा को बढ़ावा देने और रिसर्च कार्य के लिए प्रोत्साहित करना है। एकल का तात्पर्य परिवार की वैसी लड़की जिसका कोई भाई या बहन नहीं है। जुड़वा बेटे भाई बहनों में से एक हैं। यदि किसी परिवार में एक या एक से अधिक पुत्र और एक पुत्री हैं तो वह पात्र नहीं होंगे।
पंद्रह लाख का इनामी नक्सली मिथिलेश सिंह ने किया सरेंडर। नक्सली संगठन भाकपा का रीजनल कमेटी का सदस्य दुर्योधन महतो उर्फ मिथिलेश सिंह उर्फ बड़ा बाबू उर्फ बड़का दा Ranchi में Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ के समक्ष शुक्रवार 10 फरवरी 2023 को सरेंडर किया। बता दें, सरेंडर नक्सली मिथिलेश सिंह पर पंद्रह लाख रुपए का इनाम घोषित है। नक्सलियों को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए ऑपरेशन नई दिशा का असर दिख रहा है। धनबाद के तोपचांची स्थित गेंदनवा डीह का रहने वाला नक्सली मिथिलेश सिंह पंद्रह लाख का इनामी नक्सली है। बता दें, पुलिस सूत्रों के मुताबिक ऑपरेशन नई दिशा से प्रभावित होकर मिथिलेश ने सरेंडर करने का मन बनाया। Jharkhand में 20 और 21 फरवरी को नौकरी के लिए Ranchi में इंटरव्यू। Jharkhand में शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए अच्छी खबर है। अगर आप में योग्यता है तो सत्तर हज़ार रुपये प्रति माह की नौकरी हासिल कर सकते हैं। बता दें, Indian Institute of Information Technology IIIT Ranchi में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकला है। अगर आप योग्य उम्मीदवार हैं और इसके लिए चयनित हो जाते हैं तो आपको प्रति माह सत्तर हज़ार रुपये वेतन मिलेगा। Ranchi में 20 और 21 फरवरी को अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है। इंटरव्यू से पहले आवेदक को अपना बायोडाटा, शैक्षणिक प्रमाण पत्र और अन्य जरूरी कागजात के साथ साथ भरे गए आवेदन की कॉपी स्कैन करके उन्नीस फरवरी 2023 तक ईमेल से भेजना होगा। जैप की दूसरी मेधा सूची जारी करने की मांग। Jharkhand सशस्त्र पुलिस जैप में नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को मोराबादी मैदान में विरोध प्रदर्शन किया। ये लोग जैप की दूसरी मेधा सूची प्रकाशित करने की मांग कर रहे हैं। युवाओं ने कहा है कि 2011 में 1020 रिक्त पदों के लिए विज्ञापन निकाला गया था, जिसकी पहली सूची 2015 में प्रकाशित की गई थी। 700 युवाओं को नौकरी दी गई, पर 320 पदों के लिए दूसरी मेधा सूची अब तक प्रकाशित नहीं की गई। मौके पर गौरव सिंह, यमुना प्रसाद समेत कई सैकड़ों अभ्यर्थी शामिल थे। Ranchi में फाइलेरिया उन्मूलन की शुरुआत 11 फरवरी से डोर टू डोर दवा। फाइलेरिया उन्मूलन के लिए 10 फरवरी से 25 फरवरी तक Ranchi में मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, 10 फरवरी 2023 से जिले में फाइलेरिया रोग से अति प्रभावित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बेड़ो और बुढ़मू के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों, स्वास्थ्य उपकेंद्रों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सभी आंगनबाड़ी केंद्रों, स्कूलों और सार्वजनिक भवनों में बूथ के माध्यम से डीईसी और एल्बेंडाजोल की दवा खिलाई गई। इसके बाद 11 फरवरी से 25 फरवरी तक स्वास्थ्य कार्यकर्ता घर घर जाकर दवा खिलाएंगे। फाइलेरिया एक वेक्टर जनित रोग है। यह बीमारी संक्रमित मादा एक्यूलेक्स मच्छर के काटने से होती है।
Jharkhand में अब एंबुलेंस का नहीं करना होगा इंतजार, घायलों को पुलिस पहुंचाएगी अस्पताल। सड़क हादसे में घायल होने वाले लोगों को अब एंबुलेंस का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। मौके पर मौजूद पुलिस के वाहन के जरिए ही उन्हें गोल्डन आवर में ही अस्पताल पहुंचाया जाएगा। इस कार्य के लिए पुलिस के वाहनों को पोर्टेबल स्ट्रेचर सहित प्राथमिक इलाज के तमाम सुविधाओं से लैस किया जा रहा है। बता दें, सड़क हादसों में घायल होने वाले लोगों के लिए गोल्डन आवर बेहद महत्वपूर्ण होता है। किसी भी घायल व्यक्ति को अगर गोल्डन आवर के दौरान अस्पताल पहुंचा दिया जाए तो उसकी जान बचने की संभावना 90 प्रतिशत तक बढ़ जाती है। किसी भी दुर्घटना के दौरान सबसे पहले पहुंचने वाली पुलिस होती है। Jharkhand में सिजेरियन डिलीवरी की संख्या में हो रहा इजाफा। Jharkhand में ऑपरेशन यानी सिजेरियन विधि से बच्चों को जन्म देने की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है। एक दौरान था जब गांव की दाई मां घर में ही गर्भवती महिलाओं को संभाल लिया करती थी। हालांकि इस दौरान कॉम्प्लिकेशन आने पर जच्चा बच्चा की जिंदगी खतरे में पड़ जाती थी, लेकिन समय के साथ नॉर्मल डिलीवरी के बजाय सिजेरियन डिलीवरी को ज़्यादा तवज्जो दिया जाने लगा है। खास बात यह है कि सिजेरियन डिलीवरी का प्रतिशत न सिर्फ निजी बल्कि सरकारी अस्पतालों में भी बढ़ा है। Jharkhand जैसे आदिवासी बहुल राज्य में भी सिजेरियन डिलीवरी के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। इस मामले में राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स Ranchi की महिला प्रसूति विभागाध्यक्ष डॉक्टर सरिता तिर्की ने कहा है कि पहले तो यह देखना होगा कि किस स्तर पर डाटा तैयार किया गया है। सांसद संजय सेठ ने Ranchi के पहाड़ी मंदिर को बचाने की मांग की। Ranchi के बीजेपी सांसद संजय सेठ ने शुक्रवार को लोकसभा में पहाड़ी मंदिर से जुड़ा मामला उठाया और उसके संरक्षण और संवर्धन की मांग भारत सरकार से की है। शून्यकाल के दौरान सांसद श्री सेठ ने सदन में कहा है कि भारत में ऐसे बहुत कम स्थान हैं जिनका धार्मिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है। ऐसे ही स्थानों में है Ranchi का पहाड़ी मंदिर। हिमालय से भी पुरानी इस पहाड़ी पर साक्षात भगवान शिव का वास है। यहाँ आदिवासी समुदाय से जुड़े बंधु भी पूजा करते हैं। Jharkhand में आपके द्वार आयुष्मान अभियान की शुरुआत। Jharkhand में सरकार आपके द्वार के बाद अब आपके द्वार आयुष्मान अभियान की शुरुआत की गई है। Hemant सोरेन सरकार ने हर गरीब परिवार को चिकित्सा सेवा से जोड़ने के लिए इस अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के तहत सहिया घर घर जा रही हैं और गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर करने वाले बीपीएल परिवारों को आयुष्मान कार्ड बनवाने में मदद कर रही हैं। बता दें, Ranchi जिला में आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए पंचायत स्तर पर कैंप लगाया जा रहा है। यह कैंप 15 फरवरी 2023 तक लगाया जाएगा। कैंप में योग्य व्यक्तियों के आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए टीम उपस्थित रहेंगी। पूजा सिंघल को फिर सुप्रीम कोर्ट से राहत। सुप्रीम कोर्ट ने मनरेगा घोटाला मामले में जेल में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को एक बार फिर बड़ी राहत दी है। शीर्ष अदालत ने शुक्रवार 10 फरवरी को दो महीने की सशर्त अंतरिम जमानत दी है। इसके पहले मेडिकल ग्राउंड के आधार पर एक महीने की अंतरिम जमानत मिली थी। अंतरिम जमानत की अवधि खत्म होने से पूजा सिंघल ने 4 फरवरी को Ranchi की पीएमएलए कोर्ट में सरेंडर किया था।
इसके बाद कोर्ट ने उन्हें होटवार स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में भेज दिया था। मालूम हो कि सुप्रीम कोर्ट ने पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर सुनवाई के लिए 10 फरवरी की तिथि निर्धारित की थी। ध्वनि प्रदूषण मामले में हाई कोर्ट की Jharkhand सरकार को फटकार। Jharkhand हाई कोर्ट ने ध्वनि प्रदूषण मामले में शुक्रवार को स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई की, जहां अदालत ने Jharkhand सरकार को शपथ पत्र दाखिल नहीं करने की वजह से कड़ी फटकार लगाई। कोर्ट ने कड़ी चेतावनी देते हुए राज्य सरकार को कहा है कि किसी भी हाल में Ranchi शहर में रात दस बजे के बाद लाउडस्पीकर नहीं बजना चाहिए। अगर जरूरत पड़ी तो इस मामले में प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई करे। आपको बता दें कि इस मामले की सुनवाई डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में हुई। मामले की सुनवाई के लिए दौरान Ranchi के डीसी, एसएसपी व ट्रैफिक एसपी और महाधिवक्ता राजीव रंजन मौजूद थे। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। राज्य में संचालित सरकारी व गैर सरकारी बीएड कॉलेज में नामांकन को लेकर Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ओर से प्रवेश परीक्षा 2023 का आयोजन किया जा रहा है। प्रवेश परीक्षा के लिए 10 फरवरी से इच्छुक अभ्यर्थी से आवेदन मांगे गए हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 10 मार्च निर्धारित है। बता दें, प्रवेश परीक्षा 23 अप्रैल को ओएमआर सीट पर ऑनलाइन मोड में आयोजित की जाएगी। इसके लिए राज्य के छह जिला मुख्यालयों Ranchi, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, dumka व पलामू में परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। लोकसभा में उठा Jharkhand में अवैध बालू खनन का मामला। लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत ने सदन में बालू के अवैध खनन का मामला उठाया। उन्होंने कहा है कि Jharkhand की विभिन्न नदियों में लगातार बालू का अवैध खनन हो रहा है। हमारा राज्य प्राकृतिक सौंदर्य का धनी प्रांत है। यहाँ के वन और यहाँ की जीवनदायिनी नदियों के कारण हमारे राज्य की एक अलग पहचान है। भरपूर प्राकृतिक संपदा हमें सबल बनाने के लिए पर्याप्त है, किंतु सदन को यह बताते हुए दुख हो रहा है कि Jharkhand में बालू का अवैध खनन लगातार बढ़ रहा है। लोहरदगा में पीएलएफआई के दो नक्सली हथियार सहित गिरफ्तार। लोहरदगा के हेजला कालीपुर जंगल में किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के उद्देश्य से इकट्ठा हुए प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के नक्सलियों के मंसूबे पर जिला पुलिस ने पानी फेर दिया। इस दौरान पुलिस को दो नक्सलियों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। पुलिस ने उसके पास हथियार भी बरामद किया। बता दें, गिरफ्तार नक्सली Ranchi और लोहरदगा जिले का रहने वाले हैं। जिले के पुलिस कप्तान आर राम कुमार ने इस संबंध में शुक्रवार को पत्रकारों को बताया है कि अनुसंधान के क्रम में पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि पीएलएफआई का एरिया कमांडर कृष्णा यादव उर्फ कृष्णा गोप अपने छह से सात दस्ता सदस्यों के साथ कुड़ू थाना अंतर्गत हेजला कालीपुर के जंगल में हथियारबंद होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं।
लोहरदगा में पुराने रूट से ही निकलेगी शिव बारात। महाशिवरात्रि के सफल आयोजन के लिए डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने समाहरणालय सभागार में प्रशासनिक व पुलिस अधिकारियों समेत पुरोहित समाज व अन्य लोगों के साथ बैठक की। इसमें श्रद्धालुओं की सुविधा, ट्रैफिक व सुरक्षा व्यवस्था पर चर्चा की गई। डीसी ने सभी विभागों को निर्देश दिया है कि श्रद्धालुओं की सुविधा व सुरक्षा में कोई कमी नहीं रहे। निर्णय लिया गया है कि इस बार शिवरात्रि से एक दिन पहले ही श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए शीघ्र दर्शनम कूपन की व्यवस्था होगी। शीघ्र दर्शनम कूपन के लिए नाथबाड़ी में काउंटर बनाया जाएगा। साथ ही शीघ्र दर्शनम कूपन पाँच सौ रुपये में उपलब्ध होगा। सबसे अहम निर्णय लिया गया है कि पुराने रूट से ही शिवरात निकलेगी। शिबू सोरेन की तबीयत में सुधार। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन की तबीयत में सुधार है। सांस लेने में तकलीफ के बाद उन्हें गुरुवार को मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बता दें, स्वास्थ्य जांच में उनके फेफड़े और किडनी में आंशिक समस्या की जानकारी मिली थी। वरीय चिकित्सकों की देखरेख में उनका उपचार किया जा रहा है। मेदांता अस्पताल के डॉक्टर अमित कुमार ने बताया है कि उनकी तबीयत में काफ़ी सुधार है। वे सामान्य भोजन ले रहे हैं। उनकी हालत पूरी तरह स्थिर है और वे तेज़ी से रिकवर कर रहे हैं। गिरिडीह में लोन दिलाने के नाम पर सामूहिक दुष्कर्म। गिरिडीह जामताड़ा मुख्य मार्ग के गांडे बाजार स्थित साई ढाबा होटल में गुरुवार को देवरी थाना क्षेत्र की एक महिला को लोन दिलाने के नाम पर बुलाकर सामूहिक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया गया। पीड़िता के साथ तीन साल की एक बच्ची भी थी। महिला के शोर मचाने पर लोग जुटे और पुलिस को सूचना दी। मौका पर पहुंची गांडे थाना के पुलिस ने तीन युवकों को गिरफ्तार किया। पीड़िता को भी थाना ले गई है। पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा अधर में बढ़ सकती है फॉर्म भरने की तारीख। पारा शिक्षकों के लिए होने वाली आकलन परीक्षा के लिए आवेदन जमा करने की अंतिम तारीख 10 फरवरी को समाप्त हो गई। हालांकि एक बार फिर आवेदन की तारीख बढ़ने की संभावना है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो इस संबंध में निर्णय लेंगे। बता दें, जेईपीसी ने इस संबंध में फाइल मंत्री के समक्ष बढ़ाया है। यदि आकलन परीक्षा के लिए आवेदन देने की तारीख बढ़ाई जाती है तो यह चौथा मौका होगा जब जेईपीसी और जैक समय सीमा को बढ़ाएगी। दरअसल परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख बढ़ाने के पीछे का कारण पारा शिक्षकों का सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन पूरा नहीं होना और जिला स्तर से रिपोर्ट भेजे जाने के बावजूद जैक की वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म सबमिट नहीं होना बताया जा रहा है। 20 मार्च को फिर दिल्ली कूच करेंगे किसान। भारतीय किसान यूनियन ने एक बार फिर दिल्ली को घेरने की घोषणा की है। चौदह दिनों से मुजफ्फरनगर शहर के राजकीय इंटर कॉलेज के मैदान में चल रहा भारतीय किसान यूनियन का धरना खत्म करने के बाद राकेश टिकैत ने कहा है कि किसान 20 मार्च को एक बार फिर दिल्ली को घेरेंगे।
इस बार घेराव दिल्ली बॉर्डर पर नहीं, जंतर मंतर पर किया जाएगा। टिकैत ने कहा है, सरकार ने जो वादा किया था उसे पूरा नहीं किया है। टिकैत ने कहा है कि किसानों पर बेफजूली के मुकदमे भी कायम किए हुए हैं। अगर मुकदमे वापस नहीं किए गए तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नरेश टिकैत ने कहा है कि 20 मार्च को दिल्ली कूच किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.